नमस्कार, स्वागत है आपका विहारी नीज में मैरतन सेन भारती, आज हम बात करेंगे हिलसा मचली के बारे में और जानेंगे कि आखिर हिलसा मचली में ऐसी कौन सा ऐसा गून है या फिर कौन से उसके ऐसे लाब हैं जो वो हजार रुपे किलो बिक्ती है बिहार में मचली उत्पादन पर जोर दिया जा रहा है बिहार में युबाओं का एक बड़ा तवका मचली उत्पादन पर जोर देने लगा है ऐसे में हम देख सकते हैं कि अब गौओं में थीजिसे नए तलाव खोदे जा रहे हैं बिहार समय पूरे भारत में हिलसा मश्ली की बहुत दिमान रहती है। सबसे ज्यादा दामु में विकने वाली बिछopen मंग्दी में हिलसा ,swald नहीं दिखाई जती है अब लोग उसका स्वाद भी भूलने लगे हैं अब उसके बिगल्ब के तौर पर बर्मी हिलसा से जुड़ोवे दो पुर्जक्ट बिहार में सुरू हुए है बर्मी हिलसा के उत्पादन को इस मामले में भी अहम माना जा रहा है क्योंकि महज एक एकड पांटी की रूप में देखा जा रहा है अई जानते हैं बिहार में आखिर क्यों नहीं मिलती है हिलसा मचली दरसल गंगा नदी पर 1972 में फरक्का बांध बनने के बाद से पानी का बहाब रुक गया और हिलसा भी बिहार की जगह बंगलादेश चली गई पटना बजार समीती एक हजार रुक कीलो होने की बज़ा से इसे कुछी लोग खरीत पाते हैं बजार में हिलसा मचली की कमी को देखते हुए भारत सरकार ने राश्टिये क्रिसी विस्तार प्रबंधन संस्थान हैजराबाद और नेशनल फिस्रिस डेवलप्मेंट बोर्ड की एकवा क्लिनिक की नोडल एजनसी स्रिस्टी फॉंडेशन ने हिलसा मचली की जगह अबार्मी हिलसा के प्रजनन और विकास से जुड़े इनोवेटिव प्रजेक्ट बिहार एग्रिकल्चर इंवस्टी भागलपूर के सामने एक प्रजेक्ट रखा है इसी प्रजेक्ट के तहत प्रदेश में समस्तिपूर के कलजावर पंचायत वैसालिक जंदाहा में इसके उत्पादन के शुरुआत की जा रही है हिलसा मचली स्वाद और खुबसूरत बनावट के लिए काफी जानी जाती है 100 गराम हिलसा मचली में लगभाग 310 कैलोरी 25 गराम प्रोटीन और 22 गराम बसा होता है 100 मगर हिलसा मचली से आपको अपने रोजाना की जरूरत का 27 प्रतिसद बिटामिन C, 2 प्रतिसद लोहा और 204 प्रतिसद केलसियम मिल जाता है हर्ट की विमारी वाले मरीजों के लिए हिलसा बहुत ही फाइदेमंद है इसमें पाये जानने वाले ओमेगा 3, fatty acid दील और उसकी मा अकताप की समस्या है तो आप इसका सेवन कर सकते है क्योंकि इससे low fat होता है जिसकी बज़ा से high blood pressure की समस्या दूर हो जाती है एक रिसर्च की माने तो हिलसा मसली के नियमित सेवन करने से रक्त में कलेस्ट्रोल का अस्तर कम होता है जिससे धहमनी से जुड़े रोगों का खत इसके नियमित सेवन से यादास तेज होता है और एकाकरता भी बढ़ती है बच्चों को बच्पन में हिलसा मसली खिलाने से उसकी बुद्धी में तेजी से विकास होता है चुकि इसमें विटामिन A की मातरा भरपूर मातरा में पाया जाता है इसलिए इसको आँखों और बचा में नमी हमेशा बरकरा रहती है और बुढ़ापे के लक्षन बहुत कम नजार आते हैं तो बिहार और बिहार से जलू ही और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें बिहारी नियूज के साथ मुझे देजिया इजाजत धन्यबाद